पहले मुकाबले में पांच विकेट, दूसरे मैच में दो छक्के और तीसरे मुकाबले में बाहर। जी हाँ, ये कुछ कहानी रही है Mark Wood लखनऊ के तेज गेंदबाज की। भाई जब तीसरे मुकाबले में जब प्लेइंग 11 की अनाउंसमेंट हुई और उस प्लेइंग 11 में Mark Wood का नाम नहीं था तो सबके दिमाग के तोते हिल गए और सबको कहने लगे भाई क्यों नहीं है भाई ऐसा चैंपियन खिलाड़ी प्लेइंग 11 में, क्योंकि जब चार ओवरसीज का ऐलान हुआ उसके अंदर debutant Romario Shepherd, Marcus Stoinis, Kyle Mayers और चौथे खिलाड़ी थे निकोलस पूरन। तो ये इन चार खिलाड़ी थे जो ओवरसीज खेल रहे थे। उसके अलावा चौथे खिलाड़ी में कहीं पे भी आपको नाम नजर नहीं आता Mark Wood का। सबको लग रहा था भाई क्या हुआ है भाई कि कहीं DHONI का खौफ खा के कहीं Mark Wood बाहर तो नहीं हो गए। जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। Mark Wood को हो गए फ्लू, उसके चलते वो तीसरे मुकाबले से हो गए हैं बाहर। अब देखने वाली बात है कि भाई फ्लू कितना सीरियस है उनका, कितने समय तक वो बाहर रहेंगे और कब अपने मैदान पर वापसी करेंगे, कि भाई बहुत इंपॉर्टेंट गेंदबाज है। आवेश खान भी बाहर है। अब अगर मैं लखनऊ की प्लेइंग इलेवन की बात करूँ तो, तो भाई जब दो अपने आपके मुख्य गेंदबाज बाहर हो जाते तो अपने आप में दिक्कत हो जाती है टीम में, और आपको फिर सब्स्टिट्यूट जो आपने तैयार नहीं किए थे, आपकी बेंच स्ट्रेंथ पे थे, आपको उनको प्लेइंग 11 में उतारना पड़ता है। लेकिन शुरुआती मुकाबले में जहां पर आपको हर एक मुकाबला जीतना बहुत एक जरूरी पड़ जाता है क्योंकि आपको प्लेऑफ्स के लिए क्वालिफाई करना है, वहीं पर आपका कोई प्राइम गेंदबाज बाहर हो जाता है तो कप्तान के लिए दिक्कत बढ़ जाती है, मैनेजमेंट के लिए दिक्कत पड़ जाती है, कोच के लिए दिक्कत बढ़ जाती है। अब यहाँ पर भाई मौका सब्स्टिट्यूट में रखा गया था नवीन उल हक को। देखने वाली बात क्योंकि भाई कब ये Mark Wood नाम का घातक गेंदबाज जो पेस से सबको बीट कर रहा था, 150, 155 गेंदबाजी कर रहा था, 149 पे उन्होंने पृथ्वी शॉ का विकेट लिया था, फिर अगली ही गेंद पर मिचेल मार्श को आउट कर दिया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है जो पेस से इंडियन पिचेस पे डोमिनेट करे। तो ऐसा गेंदबाज बाहर होना लखनऊ के लिए बहुत ज़्यादा चिंता की बात है। और लखनऊ के फैंस और लखनऊ के कप्तान यानी कि klrahul चाहेंगे भाई कि मेरा ये चैंपियन गेंदबाज जल्द से जल्द वापसी करे। भाई मेरे पास ज़्यादा ऑप्शन बचते नहीं, आपको जयदेव उनादकट को खिलाना पड़ेगा। लेकिन जयदेव उनादकट क्या वो चीज़ ऑफर कर रहे हैं जो Mark Wood ऑफर कर रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं। Mark Wood एक ऐसा गेंदबाज जो 150, 149 पे क्लिक करता है और जयदेव उनादकट जो बैक ऑफ द हैंड अपनी स्लोअर वन पर ज़्यादा रिलाई करते हैं। तो भाई टीम और कप्तान और कोच तो ये चाहेंगे कि भाई जल्द से जल्द Mark Wood फिट हो और जो उनका फ्लू, जो उनकी बीमारी है वो जल्द से जल्द इनसे बाहर जाए और IPL 2023 में एक बार फिर लखनऊ की टीम और Mark Wood वापसी करते हुए नजर आए।